हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बोर्ड परीक्षा के लिए रामबाण प्रश्न, जो कक्षा 8 है, प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा 2022। इसके लिए इम्पोर्टेंट प्रश्न लेके आए हैं हम। पहले हमने सोचा था कि 1 से लेकर 5 तक के इम्पोर्टेंट प्रश्न आपको इस वीडियो में बताएं, लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस कारण से हमने अध्याय 1 के इम्पोर्टेंट प्रश्न आपको यहाँ बताए हैं। परीक्षा की दृष्टि से इस क्या क्या पूछे जा सकते हैं, तो उसके लिए हम चलते हैं अध्याय 1 में। यहाँ हम आ चुके हैं पहले पाठ में। तो यहाँ जो नाम है पाठ का, फसल उत्पादन और प्रबंध, इसमें सबसे पहले जो आपको पूछा जा सकता है वो है फसल की परिभाषा। तो फसल की परिभाषा यहाँ आप याद करें। हम जो प्रश्न आपको यहाँ बता रहे हैं, चाहे तो आप वो एक नोटबुक में नोट डाउन कर लें, जिससे कि आपको इम्पोर्टेंट प्रश्नों की एक सीरीज बन जाएगी और आप उनको हल कर लें तो आपके लिए नोट्स तैयार हो जाएंगे। एक तो फसल की परिभाषा आप यहाँ से याद कर लें, और दूसरा खरीफ और रबी की जो फसल है वो आप दोनों के उदाहरण याद कर लें, क्योंकि ये उदाहरण काफ़ी पूछे जा सकते हैं। उसके बाद में जो आधारिक कृषि पद्धतियां हैं उनका एक क्रम है, जो 7 पद्धति है उनका एक विशेष क्रम है, उस क्रम को आप याद करें, उस क्रम से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं। उसके बाद में जो मिट्टी तैयार करना है, मिट्टी तैयार क्यों की जाती है, तो इसके लिए कुछ खास प्रश्न नहीं है। उसके बाद में जुताई, जुताई की परिभाषा आप याद करें। जुताई में काम आने वाले जो औजार है, कृषि औजार, जैसे हल है, कुदाली है, हल का आप डायग्राम तैयार करें और जो कुदाली है उसका आप डायग्राम तैयार करें। ये देखिए हल का डायग्राम यहाँ दे रखा है, तो आप इसको तैयार करें। साथ ही जो कुदाली है वो ये यहाँ दे रखी है, इसको आप तैयार करें। ये इम्पोर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। कल्टीवेटर का क्या काम होता है, केवल ये काम ध्यान रख लें, आपका काम हो जाएगा। उसके बाद में परंपरागत औजार, जो पुराने औजार थे उनके केवल नाम ध्यान में रख लें। उसके पश्चात जो बीज बुआई है, बुआई में बीज चयन, बीज चयन एक अच्छा प्रश्न है, आ सकता है। तो बीजों का चयन कैसे करते हैं, एक जो बर्तन में पानी डालकर उसमें कुछ बीज डाल देते हैं, उसके बाद में जो तैरने लगते हैं उसको निकाल देते हैं, और जो डूब जाते हैं वो सही होते हैं। तो ये नॉर्मल सी विधि है, ये देख लें आप। उसके बाद में खाद और उर्वरक इम्पोर्टेंट प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा प्रश्न इसमें से पूछा जाता है। उससे पहले हम बता दें कि सीड ड्रिल के बारे में आप थोड़ा सा पढ़ें, ये भी आ सकता है परीक्षा में। खाद और उर्वरक का जो अंतर है यहाँ आप देख पा रहे होंगे, खाद और उर्वरक अंतर यहाँ नीचे दे रखा है, ये रहा। इस सारणी को तो आप रट लें क्योंकि इसमें से आपको प्रश्न 100% मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पर एक छोटा सी बात है जो मैं बताना भूल गया आपको। NPK short form है, उर्वरक की बात हो रही है। उर्वरक में वैसे तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी ही है, और खाद और उर्वरक को वैसे भी आप ध्यान रखेंगे, इनमें बड़ा प्रश्न भी आ सकता है, इसलिए NPK, urea ये उर्वरक की श्रेणी में आते हैं। और जो खाद होती है उसके गुण क्या होते हैं, कैसे वो पौधों को लाभ पहुंचाती है, वो चीज़ भी आपको याद रखनी है। साथ ही एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो राइजोबियम बैक्टीरिया का जो प्रश्न है वो भी पूछा गया है कई बार, इसके भी आप ध्यान में रखें। खाद और उर्वरक इम्पोर्टेंट है, ये मैंने बता दिया आपको। खाद से लाभ क्या होते हैं ये आप याद करें। उसके बाद में आप सिंचाई की केवल और केवल परिभाषा याद करें सिंचाई की। उसके बाद में सिंचाई के स्रोत आप याद करें। सिंचाई की परिभाषा यहाँ इम्पोर्टेंट है, स्रोत यहाँ इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इनके नाम याद कर लें और ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में सिंचाई के जो तरीके हैं उनमें परंपरागत जो तरीके हैं उनका आप एक तो नाम याद रखें। साथ ही आजकल जो प्रश्न का ट्रेंड हो गया है, जैसे ये चित्र दे रखा है मोट का, तो आप इस चित्र को ध्यान में रखें। पेपर में चित्र दे देता है और आपसे पूछ लेता है कि संबंधित चित्र किसके बारे में है। चेन पंप है, ढेकली है और ये रहट है, तो इनके आप चित्र ध्यान में रखें।
उसके बाद में सिंचाई की जो विधियां हैं इनको आप अच्छे तरीके से तैयार करें। दो विधियां हैं, ड्रिप सिस्टम और छिड़काव तंत्र। इनके आप चित्र भी तैयार करें और साथ में इन दोनों में अंतर क्या होता है वो तैयार करें। साथ ही जो पर्यावरण संरक्षण के ऊपर आधारित विधि कौन सी है वो भी आप ध्यान में रखें। ड्रिप सिस्टम पर्यावरण संरक्षण, जल संरक्षण के ऊपर आधारित जो विधि है ये आप चित्र देखें, यहाँ से इसको तैयार करें। उसके बाद में इम्पोर्टेंट चीज़ आती है खरपतवार। तो खरपतवार की केवल और केवल और केवल आप परिभाषा याद कर लें, और कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है परिभाषा के अलावा। खरपतवार को जो हटाने की प्रक्रिया है वो निराई कहलाती है। ये दो चीज़ याद कर लें यहाँ से। उसके बाद में आगे चलें। कटाई, कटाई में आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कटाई किस किस से होती है उन औजारों के आप नाम ध्यान में रखें। साथ ही एक चीज़ यहाँ मैं आपको क्लियर कर दूं, जो खरपतवार नाशी है 2,4-D, इसको आप ज़रूर ध्यान में रखें क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है। कंबाइन क्या होता है ये आप ध्यान में रखें। कटाई पर्व है कब से कब मनाया जाता है, यहाँ से भी पूछ सकता है प्रश्न। भंडारण में आपको कुछ ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, केवल और केवल दो चीज़ यहाँ आपको याद करनी है। एक तो आप तो साइलो याद करेंगे और एक कर और विनोइंग याद करेंगे, ये दोनों आप याद कर लेना, ये यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। ये साइलो की जो डायग्राम है ये आप ढंग से देख लेना। जंतुओं से भोजन, तो इसमें कुछ खास नहीं है। मिश्रित कृषि क्या होती है वो हम आपको बता देते हैं। वह कृषि जिसमें कृषि के साथ साथ पशुपालन भी किया जाता है उसको मिश्रित कृषि कहा जाता है। विटामिन डी जो है वो लीवर में पाया जाता है, कोड लीवर में, ये भी आप ध्यान में रखें। साथ ही एक इम्पोर्टेंट बात यहाँ हम आपसे शेयर कर दें कि जो आपने क्या सीखा वाला भाग है, कई बच्चे छोड़ देते हैं इसको, लेकिन आपको नहीं करना है ऐसा। आपने क्या सीखा प्रत्येक पाठ का, चाहे वो हटा हो या फिर नहीं हटा हो, तो प्रत्येक पाठ का आपने क्या सीखा आपको याद कर लेना है। आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसी में से प्रश्न बन के आते हैं। उसके बाद में जो प्रमुख शब्द हैं, देखिए यहाँ से प्रश्न बनते हैं। प्रमुख शब्द यहाँ दे रखे हैं, तो आप अपनी नोटबुक लें और इन प्रमुख शब्दों को, जैसे कृषि पद्धतियाँ क्या होती है, पशुपालन क्या होता है, फसल क्या होती है, उर्वरक क्या होते हैं, भंडार गृह क्या होते हैं, इन सारों के मतलब आप अपने शिक्षक से या फिर अपने बड़े भैया से, बहन से आप पूछ के एक नोटबुक में नोट डाउन कर लें। बस आपको इतना ही करना है इस पाठ में, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है। बाकी ये जो प्रश्न आए हैं इतना आप कर लोगे तो ये प्रश्न आप अपने आप ही हल कर दोगे। तो स्टूडेंट, ये था लेसन 1 का इम्पोर्टेंट वीडियो। यहाँ लेसन 1 में आपको 10 मिनट लगी है केवल। देखिए 10 मिनट का मैंने वीडियो बनाया है, 10 मिनट में मैंने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दी है। इसी तरीके नेक्स्ट वीडियो दूसरा जो पार्ट है उसके लिए मैं बनाऊंगा। इसके लिए आप इसको नोटबुक में नोट डाउन कर ले या फिर वीडियो को बार बार देखना होगा आपको। जो भी आपकी इच्छा हो वो आप कर सकते हैं। मेरे हिसाब से तो नोटबुक में नोट डाउन करना बेटर रहेगा। अपने साथियों को भी शेयर करें जिससे कि वो भी इसका लाभ ले सके।